अस्सलाम वालेकुम डियर लर्नर्स, और बात हो रही है फाइनेंसेस की, और हमने कहा था कि हम आपसे डिस्कस करेंगे कि किसी भी वेंचर को इस्टेब्लिश करने के लिए अगर आपको पैसे चाहिए तो आपके पास कितने मल्टीपल सोर्सेज हो सकते हैं। ये वीडियो बेसिकली पर्सनल फंडिंग के बारे में है। तौसीफ़ हमारे साथ हैं, सो तौसीफ़ की तरफ चलते हैं और पूछते हैं कि पर्सनल फंडिंग किस तरह से हो सकती है किसी भी न्यू वेंचर की। सो तौसीफ़ प्लीज़ बताइएगा हमें।
जी नौरीन, इसमें हम सोर्सेज देखते हैं जिनके थ्रू आप पर्सनल फंडिंग की तरफ जा सकते हैं।
ठीक हो गया,
उसमें फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट वही पर्सनल फंड्स, जो एक यंग एंटरप्रेन्योर है जब वो कोई स्टार्टअप की तरफ जा रहा है तो सबसे पहले वो अपना पैसा ही उसमें लगाना चाहेगा अगर उसके पास है तो। अब उसमें जो कहा यह जाता है कि यही दो चीज़ें मैटर करती हैं एक स्टार्टअप में, एक जो पर्सनल फंड्स लेके आ रहा है entrepreneur, and the second thing is sweat equity.
ठीक। अच्छा, इक्विटी के बारे में हमने सुना, ये स्वेट इक्विटी क्या है?
Ji, sweat equity basically refers to the time and effort that is placed in by the entrepreneur.
अच्छा, ठीक।
अब आप देखें जब कोई स्टार्टअप शुरू होता है, मोर और लेस यंग एंटरप्रेन्योर्स के पास जो फंड्स हैं वो तो तकरीबन उतने ही होते हैं।
हम्म, एक जैसे ही होते हैं तकरीबन।
तो what what actually makes the difference is that sweat equity, how much time and effort you put in in the business.
ठीक, आपकी बात से मुझे याद आ रही है वो कोट के कहा जाता है ना कि जो सक्सेस है that is ten percent aspiration and ninety percent perspiration.
Exactly, बिल्कुल।
ठीक हो गया,
और ये जो पर्सनल फंड्स हैं इसमें जब आप अपनी जेब से लगा लेंगे उसके बाद फिर you know, और एक और चीज़ यहाँ पे ज़रूरी है कि जब आप पर्सनल फंड्स की बात कर रहे हैं ना, इसके पीछे बैकग्राउंड में थिंकिंग क्या होती है एंटरप्रेन्योर की, ये भी हमारे लर्नर्स के लिए समझना बहुत ज़रूरी है।
ठीक ठीक ठीक
वो ये होती है कि ये वो टाइम पीरियड है कि जब आपने स्टार्ट किया तो you are actually validating your idea.
ठीक हो गया, सही कह रहे हैं।
See, आप अपना पर्सनल पैसा लगा के आप देख रहे हैं कि आपका जो आइडिया है वो कितना वायबल है, कितना वैलिडेटेड है, ताकि अगर वो फ़र्ज़ किया कि वो उतना वायबल नहीं है तो एटलीस्ट कोई ऐसा रिस्क उसमें इन्वॉल्व ना हो कि आप किसी और का पैसा उसमें जो है वो you know loss उठाना पड़े।
ठीक ठीक, किसी और को जवाबदेह हो जाए।
एग्जैक्टली।
गलतियां क्या करते हैं पर्सनल फंड्स में हम?
पर्सनल फंड्स में जो गलतियाँ ये होती हैं, सबसे एक पहली तो एस्टिमेशन की होती है, ठीक है ना, कि आप जो एस्टिमेटेड फंड्स हैं, जो कैश फ्लो रिक्वायरमेंट्स हैं वो कितनी चाहिए और कितना आप फ़र्ज़ करें एक ऐसा बिज़नेस है जिसमें आपको सौ रुपये चाहिए ठीक है, और आप इस कॉन्फिडेंस के साथ आ तो जाते हैं पचास रुपये लेके कि मैं आई सेट, मैं देख लूँगा इसको कैसे लेके चलना है, मैं कर लूँगा मैनेज।
अच्छा, ठीक हो गया, ठीक।
लेकिन फिर जब आप when you are actually getting to the business, तो फिर वो आपसे मैनेज नहीं हो पाता।
ठीक।
तो जो एक बुनियादी गलती होती है वो यही एस्टिमेशन की होती है। सो इसलिए हम कहते हैं कि जो आपका बिजनेस प्लान है ना, वो सबसे पहले आपके सामने क्लियर होना चाहिए।
ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अपने बिज़नेस के बारे में अच्छे से क्लियर हो।
जी बिल्कुल, कि आपको पता हो कि आपकी एक्चुअल फंड रिक्वायरमेंट है। उसके बाद अपने से आगे चलेंगे तो आपके फ्रेंड्स एंड फैमिली हैं, ठीक है।
ठीक हो गया।
अगर आपके पास शॉर्टेज है फंड्स की, तो जो नेक्स्ट एक सोर्स है वो है आपके फ्रेंड्स एंड फैमिली, जिनसे आप पैसे ले सकते हैं।
लेकिन तौसीफ़, आपको नहीं लगता कि फ्रेंड एंड फैमिली से पैसे लेना थोड़ा सेंसिटिव हो जाता है? हमने देखा है अक्सर लोग नाराज़ हो जाते हैं, दोस्त नाराज़ हो जाते हैं। बिज़नेस आइडिया, बिज़नेस के अंदर बड़ा रिस्क इन्वॉल्व होता है, बाज़ औक़ात बिज़नेस नहीं चल पाता, पैसे डूब जाते हैं। सो uh, किस तरह मैनेज किया जा सकता है इसको?
देखिए, इसमें दो तीन मैं बताना चाहूँगा रूल ऑफ थंब हैं, आप कॉशंस कह लें उन्हें, कि when you are dealing with friends and families, तो कहा यह जाता है कि इन दो तीन चीज़ों का ध्यान रख लिया।
ठीक हो गया। ठीक।
एक तो ये कि सबसे पहले आप जिससे फंडिंग ले रहे हैं, पैसे ले रहे हैं, उसको आप प्रॉपर अपना बिजनेस बताने के साथ साथ उसको रिस्क भी बताएं, खुल के बता दें कि इसमें ये है, और ये उस उस केस में है जहां आपको पैसा वापस नहीं करना, हाँ रिटर्न में से कुछ देना है तो वो एक और बात, ये वो केस है, ठीक है।
ठीक। खुल के बता दें कि कितना रिस्क इन्वॉल्व है। ठीक। अच्छा, ये भी डिफरेंट केस है। ठीक हो गया।
दूसरी चीज़ ये है कि जहां आपको उधार लेना है, अगर आप कोई उधार ले रहे हैं, बोरो कर रहे हैं अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली से, तो फिर आपने क्या करना है, प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन करना है, कोई प्रोमिजनरी नोट साइन कर लें, ठीक है, कि इतने पैसे मैं कब दूंगा एटसेट्रा।
ठीक हो गया।
और तीसरी चीज़ जो अहम ये है कि इंटरेस्टिंग भी है ये कि आपने पैसे उससे लेने हैं जिसके पास कुछ अजाफी पैसे हों, मतलब ये ना हो कि हम तो डूबे हैं सनम तुमको भी ले डूबेंगे, कि उसका भी पैसा आप ख़त्म कर दें और आप भी खुद भी लॉस में जाएं।
हम्म। ठीक हो गया। <laughs> ठीक हो गया। दोनों के ब्रेड एंड बटर डिस्टर्ब हो जाएं।
जी, तो ऐसा फ्रेंड एंड फैमिली चूज़ करें जिसके पास स्पेयर कैश हो, स्पेयर आपके लिए फंड्स हों देने के लिए, किसी ऐसे के पास ना चले जाएं जो अपने फंड्स भी रिस्क पे लगा दे और उसके पास वही हो।
ठीक हो गया। ठीक है। ठीक। ठीक।
So these are few cautions.
ठीक हो गया।
Then important thing, bootstrapping.
ठीक हो गया। वैसे बूट स्ट्रैपिंग का आजकल बहुत ज़ोर है, बज़ वर्ड है, मैं देख रही हूँ कि बहुत ट्रेनिंग्स हो रही हैं बूट स्ट्रैपिंग पे। सो आपने बूट स्ट्रैपिंग के बारे में ज़रा ज़्यादा डिटेल से बताना है कि बेसिकली है क्या।
देखिए, बूटस्ट्रैपिंग जो है ना, ये टर्म तो आई है एक प्रोवर्ब से, that is to pull yourself from your bootstrap.
अच्छा। ठीक हो गया।
इसका मतलब ये है कि आपने अपने बलबूते पे सक्सीड होना है विदाउट एनी एक्सटर्नल हेल्प।
अपनी तैयारी पकड़नी है।
अपने अपने बलबूते पे आपने कामयाब होना है without getting any external help. अब यहाँ पे बताना ये ज़रूरी है कि बूटस्ट्रैपिंग कोई एज सच प्रोसीजर नहीं है, कोई ऐसी टेक्निक नहीं है कि हम अपने लर्नर्स को बताएं कि इसका स्टेप नंबर वन ये है, स्टेप नंबर टू ये है, ऐसा नहीं है।
अच्छा, ठीक। छोटी छोटी टेक्निक्स हैं ये।
जी, ये कुछ आप कह लें मशवरे कह लें, आप कुछ इसमें कह लें क्लूज़ कह लें कि ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसको करने से आप बूटस्ट्रैपिंग कर सकते हैं।
अच्छा, ठीक हो गया। ठीक।
You can you know maintain your business. और इसमें एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँ कि जो कुछ बिजनेसेस मैंने पढ़ा कि ऐसे भी हैं जिन्होंने 10-10 साल तक बूटस्ट्रैपिंग की और फिर वो फंडिंग की तरफ गए।
अच्छा, फॉर एग्जांपल।
वो एक कैमरा कंपनी के बारे में मैं पढ़ रहा था, I don't exactly remember name, कि उसने 10 साल तक बूटस्ट्रैप किया, फिर एक कंपनी से उन्होंने जो है वो इन्वेस्टमेंट फंडिंग ली और उनका भी वही आइडिया था कि उन्होंने उस 10 साल अपने आइडिया की वायबिलिटी और वैलिडिटी को चेक करने में आप ये समझ लें कि उन्हें 10 साल लगे।
अच्छा। अच्छा, ठीक।
जब उन्हें यकीन हो गया कि हमारी प्रोडक्ट अब सक्सेसफुल है और हमें अब स्केल अप करने की ज़रूरत है बिजनेस, तो उसके बाद फिर वो फंडिंग की तरफ गए, इन्वेस्टमेंट फंडिंग.
ठीक।
So coming back to the bootstrap, let's look on the screen.
ठीक हो गया। hmm, ठीक।
यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स दी हैं हमने जिनको करने से आप बूटस्ट्रैपिंग कर सकते हैं, अपने वो जो है ना फंड्स रिक्वायरमेंट उनको मैनेज कर सकते हैं।
ठीक हो गया।
मिसाल के तौर पर आप नया इक्विपमेंट ना ख़रीदें, यूज्ड लें। बूटस्ट्रैपिंग बेसिकली दो चीज़ें हैं, ये भी याद रखिएगा कि एक कॉस्ट कटिंग और मोर सेविंग। सेविंग बढ़ानी है और कॉस्ट रिड्यूस करना है।
और कॉस्ट को रिड्यूस करना है।
तो उसमें पहला एक जो आप काम क्या कर सकते हैं कि आप नया इक्विपमेंट ना लें, सेकेंड हैंड इक्विपमेंट ले लें और फिर आप परचेजेज किसी दूसरे बिजनेस के साथ कोऑर्डिनेट कर सकते हैं।
ठीक हो गया।
जैसे आपको पता है कि जब आप बल्क में चीज़ें ख़रीदते हैं तो आपको वो रिलेटिवली सस्ती मिल जाती हैं।
यानी आप ये रिकमेंड कर रहे हैं कि अगर मुझे भी सप्लाईज ख़रीदनी है और सेम सप्लाईज मेरी किसी और अ, साथी को भी ख़रीदनी है तो अपने ऑर्डर को इकट्ठा प्लेस कर दें ताकि इकोनॉमीज ऑफ स्केल जो है वो हम अचीव कर सकें।
जी बिल्कुल, बिल्कुल ऐसा ही है।
ठीक।
और फिर आप leasing equipment instead of buying, एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि आप ख़रीदें ना, उसको लीज आउट कर लें।
अच्छा, ये भी बहुत अच्छा आइडिया है। ठीक।
फिर आप जो कस्टमर्स हैं आपके, एक तो तरीका है ना क्रेडिट, कि हम पहले चीज़ें दे के बाद में पैसे लेते हैं।
ठीक।
So let's try something else कि अब आप पैसे एडवांस ले लें और उन्हें चीज़ें बाद में डिलीवर कर दें।
जिसको हम एडवांस बुकिंग भी कहते हैं।
बिल्कुल। उसके बाद एक और बड़ा अहम पॉइंट जिस पर बहुत ज़्यादा एक आप कह लें डिस्कशन है कि जब आप बिज़नेस स्टार्ट करते हैं तो आप अपने ज़ाती ख़र्चे भी उस बिज़नेस में से निकालना शुरू कर देते हैं।
ठीक हो गया।
तो इससे अवॉइड करना है, मिनिमाइज़ करने हैं अपने पर्सनल एक्सपेंसेस को। फिर आपने जो अननेसेसरी गैर ज़रूरी आपके अखराजात हैं उनको अवॉइड करना है। फिर आपने चीज़ों को ख़रीदना है सस्ती वाली चीज़ों को, आप बिलो स्टैंडर्ड या सब स्टैंडर्ड चीज़ें ख़रीदना शुरू कर दें, लेकिन go for some cheap items. और फिर स्पेस शेयर करें। एम्प्लॉयज़ अगर दूसरे बिज़नेस के साथ आपका सेम सॉर्ट ऑफ बिज़नेस है तो उनको आप शेयर कर सकते हैं। इस तरह आप कॉस्ट रिड्यूस कर सकते हैं।
तो सिर्फ ये सारी बातें जा रही हैं आई गेस नेटवर्किंग की तरफ भी, कि आपका अगर मार्केट के अंदर you have a good network, अच्छे लोगों को आप जानते हैं, तो आप उनसे ये फेवर्स ले सकते हैं।
जी ले सकते हैं बिल्कुल।
बिल्कुल ठीक हो गया।
और एक आखिरी पॉइंट जो इसमें इम्पॉर्टेंट है वो है इंटर्नीज।
ठीक,
अब देखें इंटर्नीज को क्या चाहिए होता है, उन्हें पैसे नहीं चाहिए होते, उन्हें ट्रेनिंग चाहिए होती, ठीक है।
ट्रेनिंग और एक्सपीरियंस बेसिकली।
तो आपका इस तरह भी एक आपको उनको पे नहीं करना पड़ता, तो उनकी भी ज़रूरत पूरी हो जाती है और आपकी भी ज़रूरत पूरी हो जाती है।
ठीक हो गया। ठीक ठीक
So these are few things, these are few examples कि अगर आप इन पर अमल करें तो आप क्या कर रहे हैं, you are actually doing bootstrap.
ठीक हो गया। यानी इन अदर वर्ड्स मुझे ये समझ में आई कि ये स्मार्ट मूव्स हैं जिसमें आप अपनी जितने इनिशियल एक्सपेंडिचर्स हैं उनको एफिशिएंटली रिड्यूस करते हैं और कम ही रखने की कोशिश करते हैं, ताकि वही आप वाली बात कि इनिशियली ऐसा ना हो कि सारा कैपिटल हमारा बर्न आउट हो जाए और अभी प्रॉफिट जनरेट ना हो रहा हो।
Yes, cost cutting, more saving.
Cost cutting, more saving. चलें ठीक हो गया। आ, हमारे पास और भी सोर्सेज हैं, ये तो डिस्कशन थी सारी पर्सनल सोर्सेज के बारे में। दूसरे सोर्सेज से किस तरह से फंड्स जनरेट हो सकते हैं एक बिजनेस के लिए, इस पर हम बात करते हैं आने वाली वीडियो में।